Kashmir सम्मोहन है।
सचमुच
मुझे समझ में नहीं आता है कि आ, लोगों के लिए Kashmir समस्या, जब वो बोलते हैं Kashmir समस्या, तो मेरे आ, एक साथ निकलते हैं ना, तो मेरे को जैसे कई बार मुझे आ, जो कहते हैं ना कि Mandir Masjid, तो मुझे लगता है ये, ये फार्स है, ये Fraud है।
दोनों शब्द एक साथ एक सांस में बोले नहीं जाते हैं।
मंदिर को मंदिर बोल दीजिए, मस्जिद को मस्जिद बोल दीजिए, गिरजाघर को गिरजाघर बोल दीजिए, गुरुद्वारे को गुरुद्वारा बोल दीजिए, और सब अच्छे हैं। लेकिन आपको सिर्फ धर्मनिरपेक्षता तथाकथित दिखाने के लिए Mandir Masjid बोलना पड़ता है। तो ऐसे जब कोई Kashmir समस्या बोलता है तो मुझ जैसे कवि के दिल में ना ठक से चोट सी लगती है। मुझे लगता है कि ईश्वर ने हमें क्या दिया।
लिख, लिख, हाँ।
साहिर ने जो वो कहा है ना, साहिर ने जो वो कहा है कि वो आ, भगवान ने इंसान को इंसान बनाया, हमने उसे हिंदू और मुसलमान बनाया, अल्लाह ने बख्शी थी हमें एक ही धरती, हमने कहीं भारत कहीं ईरान बनाया। सो मुझे लगता है कि हम ईश्वर के नाफरमान बेटों ने, कृतघ्न बच्चों ने ये एक समस्या शब्द इसके साथ जो जोड़ दिया है, ये बड़ी ख़राब बात है। Kashmir तो अपने आप में समस्याओं का निदान है। ज़िंदगी में कोई समस्या हो, कोई परेशानी हो, कोई उलझन हो, चार दिन पाँच दिन की छुट्टी लेके आ जाइएगा और हमारे गुलजार साहब जो शिकारा चला रहे हैं इनके शिकारे में बैठ जाइए और लेक का एक बार चक्कर लगा लीजिए, आपकी समस्याएं सॉल्व हैं। आपको लगेगा कि प्रकृति ने आपको अंदर तक अमृत से भर दिया है।
वाकई। लेकिन उस सब के बीच सच्चाई ये भी है कि हालात ठीक नहीं हैं। यहाँ पर अ, अमूमन जब भी मैं यहाँ पर आती हूँ, बहुत ज़्यादा मौके मिलते हैं यहाँ पर आने के लिए, मुझे कोई शिकारा वहाँ पर स्टैंड में नहीं दिखता है, लोग घूमते रहते हैं। लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें हो जाती हैं कि लोग डरते हैं फिर यहाँ पर आने में।
देखिए, एक हमारे उर्दू में एक शेर है Kashmir की जब समस्या पर बात होती है तो मुझे वो याद आता है कि गैर मुमकिन है कि हालात की गुत्थी सुलझे, इसको दानिश ने बहुत सोच के उलझाया है। तो भाई लोगों ने जो इसकी पार्टी है चारों तरफ, उन्होंने उसको ऐसा उलझाया। अब देखिए 1947 में जो कुछ यहाँ पर हुआ Kashmir को लेके, पहली सरकार ने जो कुछ भी निर्णय लिया, आज मैं सत्तर साल बाद ये मानूं कि उन्होंने इसलिए लिया था कि व्हाट्सअप यूनिवर्सिटीज़ पे उनके खिलाफ अभद्रता भरे मैसेज आए नेहरू के बारे में, ऐसा तो नहीं लिया होगा। अपनी सोच के अनुसार, अपनी चीज़ों के अनुसार उन्होंने उस वक्त जो बेहतर लगा, जैसे निजी रूप से मुझे लगता है कि सैंतालीस के बाद यूनाइटेड नेशंस का इंटरवेंशन हमारे यहाँ होना बेकार था, कोई मतलब ही नहीं था। हम क्यों जाएंगे? मेरे घर में अगर दो भाइयों में बोलचाल में कुछ प्रॉब्लम है तो मेरे घर के बुजुर्ग बैठेंगे, मेरे दूसरे भाई बैठेंगे, हिमाचल बैठ जाएगा, उत्तर प्रदेश बैठ जाएगा, पंजाब आ जाएगा, सिख भाई यहाँ पर बहुत हैं, ये दूसरा चौधरी मेरे यहाँ क्यों आएगा? लेकिन वो एक निर्णय हो गया, गलती से हो गया।
वो भी तब जब उस युद्ध में भारत का अपर हैंड था, ऑलमोस्ट पूरा सॉल्व हो चुका था मामला, क्योंकि पाकिस्तान ने तो अपनी तरफ से हमेशा कहा कि वो हम नहीं थे, वो तो कबायली आ गए थे।
लेकिन मैं फिर भी कहता हूँ ना श्वेता, आ गए थे।
तो भारतीय सेना ने उसे अपने काबू में कर लिया था। जब हमारा अपर हैंड आया तब अगर हम गए तो वो स्थिति, खैर वो छोड़िए, इतिहास है, बिगड़ गई।
लेकिन मेरा एक श्वेता एक बात कहना, मेरा ये कहना है कि मेरे दादा खेत छोड़ के गए मेरे पिताजी के लिए, तो कुछ कर्जा भी छोड़ के गए, तो मैं खेत के लिए तो बात ना करूं दादा पे और कर्जे के लिए उन्हें कोसूं, ये गलत बात है। अपने उस समय की जो भी, मुझे तो पता नहीं उस समय कैसी स्थिति, आप भी नहीं सोच सकते, हम सिर्फ तथ्यों के और सबूतों के आधार पर सोच सकते हैं। उस समय जो उन्होंने निर्णय लिया, जो सोचा, वो एक निर्णय गलत पड़ गया। लेकिन आज मेरी जनरेशन, आपकी जनरेशन, अब जो अगली जनरेशन आ रही है वो, और जो पीछे हैं, उनको मिलके ये सोचना है कि हम ऊपर जाएंगे, हश्र के दिन खुदा हमारा हिसाब करेगा। अगर मैं मुसलमान हूँ, अगर मैं मर के जाऊँगा तो स्वर्ग नरक का अभ्यास द्वार पे ही हो जाएगा, यमराज भी मिल जाएंगे और इंद्र भी मिल जाएंगे। तो वो दोनों हमसे पूछेंगे तो सही कि भाई आपको हमने स्वर्ग जैसा एक पीस दे दिया था, जिसमें डल झील थी, जिसमें गुलमर्ग था, जिसमें Kashmir था, जिसमें पहाड़ था, और आपने उसका क्या बनाया? धमाके, ग्रेनेड, गोलियां, सर्च वारंट्स। सो ये तो हम सबको अल्टीमेटली इसमें कहीं ना कहीं पहुंचना पड़ेगा, जहां हम ये मान सकें कि दुनिया का जो खूबसूरत हिस्सा हमें बख्शा गया है ऊपर वाले ने, वो मनुष्यता के विकास के लिए है, विनाश के लिए नहीं। तो हमारी एक शायरा है, अ, हिंदी कवि सम्मेलन उर्दू के मुशायरों की डाइस की अना दहलवी, उनका एक शेर है कि अ, कह कह के गज़ल मुझ पे वो मीर न बन जाए, ये प्यार भरा लहजा शमशीर न बन जाए, लह-, ये प्यार भरा लहजा शमशीर न बन जाए, कह कह के गज़ल मुझ पे वो मीर न बन जाए। उस गज़ल में एक शेर है, ये मसला दिल का है, हल कर दे इसे मौला, ये मसला दिल का है, हल कर दे इसे मौला, ये दर्द मोहब्बत भी Kashmir न बन जाए।